हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे review शो में। मैं हूं आपके साथ Prashant Pandey और लेकर आया हूं आज वेब सीरीज Aarya का review, जो कि sushmita sen की comeback सीरीज के तौर पर भी प्रचारित की जा रही है। sushmita sen ने इस सीरीज से वापसी की है और बहुत ही दमदार वापसी मैं कहूंगा, क्योंकि इस सीरीज में अगर बहुत सारे किरदार हैं जिनका दमदार रोल है, उन सभी को एक तरह से एक सूत्र में, एक धागे में पिरोती है, तो वो है sushmita sen का किरदार Aarya. लेकिन ये कहना गलत होगा कि ये सीरीज केवल sushmita sen की है, क्योंकि इस सीरीज में छोटे हों या बड़े, हर किरदार की अहमियत आपको नजर आती है। और लंबे अरसे बाद मैंने एक ऐसी सीरीज देखी है जिसमें बहुत सारे किरदार हैं और सभी किरदार बहुत पावरफुल हैं, चाहे वो छोटे से छोटा किरदार क्यों ना हो, उसकी अहमियत उतनी ही है इस सीरीज में, क्योंकि उस एक किरदार के बगैर इस सीरीज की कल्पना या इस सीरीज की जो अहम बातें हैं उसको समझ पाना बिल्कुल मुश्किल है। तो कहानी की अगर हम बात करें तो ये कहानी एक तरह से ड्रग्स का धंधा करने वाले परिवार की है और ये परिवार लीगल और इलीगल दोनों तरह के ड्रग्स व्यवसाय में लिप्त है। और इस किरदार में जो हम देखते हैं वो chandrachur singh को काफ़ी अरसे बाद देखते हैं, जो कि इस कारोबार को आगे बढ़ा रहा है, लेकिन वो इलीगल ड्रग्स के धंधे में पूरी तरह से उतरना नहीं चाहता। वहीं दूसरी ओर उसके जो पार्टनर्स हैं वो चाहते हैं कि वो इस लीगल और इलीगल का जो रेशियो है उसे धीरे-धीरे बढ़ाएं, यानी इलीगल जो धंधा है उसका कारोबार ज़्यादा करे, बल-, जबकि लीगल जो ड्रग्स का धंधा है, जो दवाइयों बना, दवाइयाँ बनाने का धंधा है, उसमें भी इस इलीगल काम को ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ाएं। वहीं दूसरी ओर हम देखते हैं कि एक परिवार है chandrachur singh का, जिसमें उसकी पत्नी Aarya है और उसके बच्चे हैं जो कि टीन एज में हैं और उनकी ज़िंदगी भी अलग तरीके से चल रही है। लेकिन एक बहुत बड़ी घटना घटती है और इस कारोबार में बहुत सी हत्याएं हो जाती हैं और ये हत्याएं इनकी ज़िंदगी बदल कर रख देती है। इस सीरीज़ के बारे में, इसकी कहानी के बारे में इससे ज़्यादा मैं आपको नहीं बता सकता, क्योंकि फिर इस सीरीज़ को देखने का जो मज़ा है वो किरकिरा हो जाएगा। इस सीरीज़ की अच्छी बातों की बात करूं तो ये पूरी तरह से आपको अपनी टेंशन में व्यस्त रखती है। एक टिकिंग क्लॉक टेंशन है जो कि सीरीज के हर एपिसोड में आपको महसूस होती है और हर एपिसोड अपने आप में आपको बांधे रखता है। लेकिन ये जैसे जैसे अंत की ओर बढ़ती है, जैसे जैसे अपने क्लाइमैक्स की ओर बढ़ती है और इस सीरीज के अंत तक जब आप पहुंचते हैं तो ये सीरीज अपना असर खोने लगती है और बहुत ही साधारण सी सीरीज बनकर रह जाती है। यही वजह है कि टोटलिटी में इस सीरीज का जो इम्पैक्ट आखिर तक होना चाहिए था वो ख़त्म हो जाता है और ये जहां पर आपको छोड़ती है या जहां पर ये अपने आप को समाप्त करती है पहले सीजन में, वहां पर बहुत ज़्यादा आप कह सकते हैं जो भी आपके प्रिडिक्शन है, जो भी आप अंदाज़ा लगाते हैं, वो सारी बातें बिल्कुल सही बैठती हैं और ये बहुत ही साधारण से अंत पर आपको छोड़ जाती है, जिस वजह से ये कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत मायूस करती है। लेकिन ये ताकतवर है अपनी पूरी फिल्मिंग में, अपनी कहानी में, अपनी बुनावट में, जो कि पूरे एपिसोड में, यानी शुरुआत से लेकर आखिर के एक दो एपिसोड अगर हम छोड़ दें और छठे सातवें एपिसोड तक, तो ये बहुत ही ताकतवर है। इसके अलावा बात करें एक्टिंग की, तो जैसा मैंने कहा sushmita sen ने क्या गजब का किरदार निभाया। एक तो वो एक नेचुरल एक्ट जो है उनका, वो काफ़ी प्रभावित करता है और एक पावरफुल लेडी के तौर पर वो जिस तरह से इस पूरे कारोबार में खुद को टेस्ट करती रहती हैं, ये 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 एक ऐसी लेडी है जो ग्रेजुअली डेवलप हो रही है, धीरे धीरे डेवलप हो रही है। वो कारोबार को समझ रही है, वो दाव पेंच देख रही है, वो अपने परिवार को प्रोटेक्ट कर रही है और दूसरी ओर अंदर से डरी हुई भी है। तो ये ये जो एक कॉन्फ्लिक्ट है इस किरदार का, यही सबसे ज़्यादा इसकी खूबसूरती है। लंबे अरसे बाद chandrachur singh को देखना वाकई कमाल का रहा है। बहुत ही नेचुरल एक्टिंग उन्होंने की है, बहुत ही अच्छा किरदार है उनका। हालांकि बहुत कम वक्त के लिए हैं वो इस सीरीज़ में, लेकिन जितने देर भी हैं वो प्रभाव छोड़ते हैं। बहुत से और भी अहम किरदार हैं, ख़ासतौर पे जो छोटे किरदार हैं और स्पेशली जिन बच्चों का किरदार निभाया है अलग-अलग एक्टर्स ने, उन्होंने बहुत ही बेहतरीन एक्टिंग की है। इतने कम उम्र में वो जिस तरह का असर अपनी एक्टिंग से छोड़ते हैं, काबिल तारीफ़ कहना होगा। इसके अलावा इस पूरी सीरीज़ का जो सेटअप है वो बहुत प्रॉमिसिंग है, बहुत इंप्रेसिव है। जो चीज़ मुझे खटकी है इस सीरीज़ में, वो एक चीज़ है जिसका मैं जिक्र करना चाहूँगा। मैं मानता हूँ डिजिटल एज है, सच्चाई दिखाने में हम बहुत सारी लिबर्टी लेते हैं, लेकिन यहाँ पर जो बच्चे हैं, तेरह चौदह साल के जो बच्चे हैं, उनका सिगरेट पीते हुए scene फिल्माना, उन्हें दिखाना, या सेक्सुअली या किसिंग scene जो उनके इन्वॉल्वमेंट हैं वो सब दिखाना, वो ये सब सारी चीज़ें थोड़ी मुझे खटक गई, जिसकी वजह से इस सीरीज़ को मैं देता हूँ पाँच में से साढ़े तीन स्टार। देखिए, ट्राई कीजिए, लेकिन बच्चों के लिए सीरीज़ नहीं है। लेकिन ये जिस dutch सीरीज़ पर है, dutch drama पर है, मुझे लगता है कि उस drama से कहीं ना कहीं जस्टिस किया है। मैंने तो वो drama नहीं देखा है, लेकिन ये अपने पूरे बुनावट में, अपनी टेंशन में आपको व्यस्त रखती है। तीन डायरेक्टर्स ram madhvani, Sandeep Modi और विनोद रावत ने इसे डायरेक्ट किया है और बहुत ही कसी हुए, कसा हुआ डायरेक्शन है। बाकी किरदार अच्छे हैं, बहुत अच्छा इसे पेश किया गया है और रियल लोकेशन पर शूट किया गया है, इसलिए और ज़्यादा इसका फ्लेवर आता है। तो देखिए और बताइए आपको aarya कैसी लगी और आपको इस सीरीज़ में क्या अच्छा लगा, क्या बुरा लगा, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और बताइए कि आपको मेरा ये review कैसा लगा। शुक्रिया।